हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे pricing methods, मूल्य निर्धारण के तरीके। नेक्स्ट देखते हैं पहले कि प्राइसिंग होता क्या है। फर्स्ट है definition. The pricing method are the way in which the price of goods and services can be calculated by considering all the factors such as the product, services, competition, target audience, product life cycle, firm vision of expansion, influencing the pricing strategy as a whole. मूल्य निर्धारण के तरीके वे तरीके हैं जिसमें मूल्य निर्धारण को प्रभावित करने वाले उत्पाद, सेवा, प्रतिस्पर्धा, लक्षित दर्शकों, उत्पाद का जीवन चक्र, विस्तार की फर्म की दृष्टि आदि जैसे सभी कारकों पर विचार कर वस्तुओं और सेवाओं की कीमत की गणना की जा सकती है। समग्र रूप से रणनीति। प्राइसिंग को बोला गया कि pricing methods में ये एक वे होता है जिससे कि हम क्या करते हैं, गुड्स और सर्विसेज का प्राइस कैलकुलेट करते हैं सारे फैक्टर्स को देखते हुए, competition, target audience, product life cycle, firm vision of expansion और प्राइसिंग की स्ट्रेटेजी को हम डिसाइड करते हैं। Next, the pricing methods can be broadly classified into two parts. जो हमारी प्राइसिंग की मेथड्स हैं उनको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है कॉस्ट ओरिएंटेड, सेकंड है मार्केट ओरिएंटेड। कॉस्ट ओरिएंटेड भी तीन टाइप्स की होती है, cost plus pricing, markup pricing, target return pricing. Market oriented pricing पांच टाइप्स की होती है, perceived value pricing, value pricing, going rate pricing, auction type pricing और डिफरेंशियल प्राइसिंग। अब इन सभी को हम डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट है A category, cost oriented pricing method. Many firm consider the cost of production as a base for calculating the price of finished goods. Cost oriented pricing method cover the following ways of pricing. कई फर्म उत्पादन की लागत को तैयार माल की कीमत की गणना के लिए आधार मानती है। लागत उन्मुख मूल्य निर्धारण पद्धति में मूल्य निर्धारण के निम्न तरीके शामिल हैं। बहुत सारी जो फर्म होती है वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के अकॉर्डिंग किसी भी प्रोडक्ट की प्राइसिंग को डिसाइड करती है कि किसी प्रोडक्ट को आप कितने में ख़रीदेंगे या उसका MRP क्या होगा, उस प्रोडक्ट के कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे डिपेंड करेगा। अब इसमें हम इसके तीन डिफरेंट टाइप्स पढ़ते हैं।
फर्स्ट है कॉस्ट प्लस प्राइसिंग, लागत से अधिक मूल्य निर्धारण। एक सिंपल मेथड होती है जहाँ पे कि मैन्युफैक्चरर क्या करता है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कैलकुलेट करता है, उसमें सर्टेन परसेंटेज का मार्कअप वैल्यू ऐड करता है ताकि वो सेलिंग प्राइस को निकाल सके। किसी भी प्रोडक्ट की मार्कअप वैल्यू निकालने के लिए आपको कितने परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट चाहिए उसकी टोटल कॉस्ट, और कॉस्ट में भी फिक्स्ड और वेरिएबल कॉस्ट को कैलकुलेट किया जाता है। For example, cost of production product है 500 में, उसमें हमको 25% की कॉस्ट आई है, तो the selling price will be calculated as a, तो फर्स्ट होगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मतलब 500 प्लस 500 का 25% आप निकालेंगे तो ये आएगा 125, तो ये होगा 625। 625 में से हम 500 जो हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आई है उसको माइनस करेंगे तो 125 आता है हमारा प्रॉफिट। ये होती है कॉस्ट प्लस प्राइसिंग मेथड की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन प्लस उसमें जितना हमको प्रॉफिट चाहिए उस परसेंटेज को ऐड करके हम MRP निकालते हैं। नेक्स्ट सेकेंड है markup pricing. This pricing method is the variation of cost plus pricing wherein the percentage of markup is calculated on the selling price. यहाँ पे थोड़ा सा वेरिएशन होता है कि पहले हम कॉस्ट प्लस प्राइसिंग में कॉस्ट पे कैलकुलेट करते थे परसेंटेज को, अब यहाँ पे हम सेलिंग प्राइस पे कैलकुलेट करेंगे परसेंटेज को। फॉर एग्जांपल, एक चॉकलेट की कॉस्ट 16 रुपीज़ है, उस पर वो अर्न करना चाहता है 20%, तो ये होगा कि जो आपका 16 है 20% प्रॉफिट अर्न करके ये 80% हो जाता है। अब इसको हमको करना है 100%, तो 80 से हम डिवाइड करेंगे, ये 16 divided by 8 equal to 2, 2 into 10, तो 20 रुपीज़ इसका MRP आएगा। तो ये प्रोड्यूसर को क्या 20 रुपीज़ उसका MRP या प्राइस रखना चाहिए, उसमें वो 4 रुपीज़ अर्न करता है एक चॉकलेट को बेचने पर। Next, target return pricing. In this kind of pricing method, the firm set the price to yield a required rate of return on investment from sales of goods and services. इस प्रकार की मूल्य निर्धारण पद्धति में फर्म वस्तु सेवाओं की बिक्री से निवेश पर रिटर्न की आवश्यक दर प्राप्त करने के लिए मूल्य निर्धारित करती है। For example, if soap manufacturer invest 1 lakh in business and expect 20% ROI, कि उसने 1 लाख रुपए लगाए हैं अपने बिजनेस को स्टार्ट करने में, उस पर वो 20% रेट ऑफ रिटर्न मांग रहा है, तो ये होता है हमारा 20,000। तो ये आएगा target return price is equal to unit की cost plus desire return into capital investment divided by unit sales target return price. तो जैसे कि हमने देखा था कि यूनिट की कॉस्ट हो गई 16 रुपीज़ हमारी चॉकलेट, प्लस डिज़ायर रिटर्न हो गया हमको 20%, तो यहाँ पे 0.20 इंटू इन्वेस्टमेंट है हमारा 1 लाख डिवाइडेड बाय हमारी 5,000 यूनिट्स बन के रेडी हुई है। तो टारगेट रिटर्न प्राइस आएगा 20 rupees. Manufacturer will earn 20% ROI provide that unit cost and sales unit is accurate. In case the sales do not reach 50,000 units, then the manufacturer should prepare the break-even chart wherein different ROI can be calculated at different sales unit. अगर मैन्युफैक्चर की 50,000 यूनिट सेल्स नहीं होती है और वो अपने 20% ROI को कवर नहीं कर पाता है, तो उसको ब्रेक इवन चार्ट होता है वो बनाना चाहिए कि आप कितनी सेल्स पे कितना इन्वेस्टमेंट तक पहुंच सकते हैं, तो उस पॉइंट को कैलकुलेट करना होगा। ये तीन मेथड्स थी हमारी कॉस्ट ओरिएंटेड मेथड में, cost plus pricing, markup pricing, target return pricing. Next second है market oriented pricing method. Under this method price is calculated on the basis of market condition. Following our method are under this group. जो हमारी इस मेथड में मार्केट की कंडीशन के अकॉर्डिंग किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड किया जाता है। इसके अंदर 5 वे से कैटेगराइज किया गया है। नेक्स्ट फर्स्ट है perceived value pricing. In this method the manufacturer decide the price on the basis of customer perception of goods and service, taking into consideration all the elements such as advertising, promotion tools, additional benefit, product quality, the channel of distribution that influence the customer's perception. Example, customers buy Sony product despite less price product available in the market. This is because Sony company follow the perceived pricing policy, wherein the customer is willing to pay extra for better quality, durability of the product. Perceived वैल्यू प्राइसिंग बताता है कि किसी भी मैन्युफैक्चर जो है वो कस्टमर के परसेप्शन के अकॉर्डिंग किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड करता है कि उसने उस प्रोडक्ट को कैसे समझा है, उसका एडवर्टीज़मेंट देखा है, उसके लिए क्या क्या प्रमोशन के टूल्स यूज़ किए गए, उस प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है, चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन किसके थ्रू वो प्रोडक्ट आ रहा है। यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है, जैसे कि सोनी प्रोडक्ट आपने लिया है, उसकी जगह पे आपको कम प्राइजेस के, अगर हम टेलीविज़न की बात करें तो वो भी अवेलेबल होंगे, मोबाइल फ़ोन्स भी, पर आपने सोनी ही क्यों लिया? क्योंकि आपको लगता है कि वो अच्छी कंपनी है, है ना, उसकी प्राइसिंग पॉलिसी से आप फेमिलियर हैं, या फिर आपको वो पसंद है कि वो कम प्राइस में अच्छी क्वालिटी दे रहा है, उसका एडवर्टाइजिंग आपने देखा होगा। तो कस्टमर क्या होता है, उसके लिए एक्स्ट्रा पे करने के लिए रेडी होता है कि वो ज़्यादा टाइम तक चलेगी और उसकी क्वालिटी भी बेटर है। नेक्स्ट है value pricing. Under this pricing method company design the low price products and maintenance the high cost offering. Here the price are not kept low, but the product is re-engineered to reduce the cost of production and maintain the quality simultaneously. Value pricing में बोल रखा है कि कंपनी क्या करती है, लो प्राइस वाले प्रोडक्ट्स बनाती है ताकि वो क्या करे, जो उनकी हाई क्वालिटी वाले प्रोडक्ट हैं उनको मेंटेन कर सके मार्केट में, और कम प्राइस में भी उसको बना के और उसकी क्वालिटी को मेंटेन करना। फॉर एग्जांपल टाटा नैनो, ये बहुत बेस्ट एग्जांपल है वैल्यू प्राइसिंग का। Despite several Tata cars, the company design a car with necessary feature at a low price and lived up to its quality. Tata Nano ने कम प्राइस में अच्छी क्वालिटी दी है कस्टमर्स को बेस्ट फीचर के साथ, ताकि उसकी वैल्यू बनी रहे, पैसे की वैल्यू बनी रहे, उस प्राइस में लोगों को उतने फीचर्स उतनी क्वालिटी मिल सके। वो था हमारा वैल्यू प्राइसिंग। नेक्स्ट थर्ड है going rate pricing. In this pricing method the firm consider competitor price as the base in the determining the price of its own offering. Generally, the price are more or less same as that of the competitor and the price war gets over among the firm. Example, in oligopolistic industries such as steel, paper, fertilizer, the example charge is same.
Going rate pricing method में फर्म जो होती है वो कॉम्पिटिटर के साथ ही सेम तरह की चीज़ें सेम प्राइसिंग में ऑफर्स करती है। यहाँ पे प्राइस बहुत कम ज़्यादा नहीं होता है, बहुत मिनिमम सा डिफरेंस होता है प्राइसिंग में। जैसे कि ओलिगोपॉलिस्टिक में होता है जहाँ पे कि हमारी स्टील, पेपर, फर्टिलाइज़र्स की इंडस्ट्री होती है, कि सभी में प्राइस जो होगा वो सेम तरीके से चेंजेस होते हैं। Next, differential pricing. This pricing method is adopted when different prices have to charge from the different group of customer. The price can also vary with respect to time, area or product form. Differential pricing बताता है कि इसमें क्या करते हैं कि डिफरेंट ग्रुप ऑफ कस्टमर्स के अकॉर्डिंग डिफरेंट प्राइस होते हैं कि किस टाइमिंग, किस एरिया और किस प्रोडक्ट के फॉर्म को आप ले रहे हैं। फॉर एग्जांपल मिनरल वाटर जो कि आपको अलग अलग एरिया में अलग अलग प्राइस में मिलेगा। होटल में वेरी करता है, रेलवे स्टेशन पे वेरी करता है, रिटेल स्टोर पे वेरी करता है, आप थिएटर्स में जाते हैं वहाँ वेरी करते हैं। तो वो क्या होता है, आपकी प्लेस, लोकेशन और एरिया के अकॉर्डिंग ये क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट होता है। नेक्स्ट है auction type pricing. This type of pricing method is growing popular with the more uses of internet. Several online sites, eBay, Quikr, OLX will provide a platform of customer wherein they buy or sell the commodity. There are three types of auctions. Auction type of pricing बोलते हैं। ये ऑनलाइन बहुत ज़्यादा चलता है साइट्स पे, जहाँ पे है कि आप कमोडिटी को बाय और सेल करते हैं, ईबे, क्यूकर, OLX। और ये ऑक्शंस भी तीन टाइप्स के होते हैं। अब ये तीन टाइप्स देखते हैं। First English auction. There is one seller and many buyer. The seller put the item on the site such as Yahoo, Bidder raise the price until the top best price is reached. English auctions जिसमें क्या एक सेलर होता है और बहुत सारे बायर्स होते हैं। वो सेलर जो होता है अपने प्रोडक्ट को याहू या बिडर रेजर साइट्स पे डालते हैं ताकि उसको उस प्रोडक्ट का टॉप प्राइस मिल सके, वो सबसे हाई प्राइस में उस प्रोडक्ट को सेल कर सके। Next, Dutch auction. There may be one seller, many buyer और one buyer and many seller. In the first case the top best price is announced and then slowly it comes down that should the bidder, wherein the second kind buyer announce the product he wants to buy, then potential seller compete by offering the lowest price.
इसमें दो कंडीशंस हो सकती है, एक सेलर हो, बहुत सारे बायर हो, और ऐसा भी हो सकता है कि बहुत सारे सेलर्स हो सकते हैं और एक बायर हो सकता है। तो इस केस में अगर एक सेलर है तो वो अपना हाईएस्ट प्राइस अनाउंस करेगा कि वो उसको हाईएस्ट कितने में उस प्रोडक्ट को सेल करना है, फिर सब उस पर बेट करेंगे और ऐसे वो नीचे आते जाएगा। सेकंड में एक बायर होगा, बहुत सारे सेलर्स होंगे, तो वहाँ पे क्या, जहाँ पे बायर सिंगल है तो बायर अनाउंस करेगा कि उसको कितने में ख़रीदना है, फिर सेलर सबसे कम प्राइस में उनको वो प्रोडक्ट ऑफर करेंगे। Next, sales bid auction. This kind of method is very common in the case of government or industrial purchases, wherein tenders are floated in the market and potential suppliers submit their bids in a closed envelope, not disclosing the bid to anyone. Sealed bid auction बोलते हैं कि यह गवर्नमेंट के या इंडस्ट्री पर परचेस में यूज़ होता है, जहाँ पे कि टेंडर्स निकलते हैं मार्केट में, सप्लायर्स अपनी बिड को पेपर में लिख के और एनवलप में बंद करके देते हैं और ताकि किसी को पता ना चले। फिर जो गवर्नमेंट या इंडस्ट्री है वो डिसाइड करती है कि उनको ये जो कॉन्ट्रैक्ट है या ये टेंडर है किसको देना है। तो ये थे हमारे मेथड्स ऑफ प्राइसिंग, दो तरह के, कॉस्ट ओरिएंटेड प्राइसिंग और मार्केट। कॉस्ट में तीन बड़े हमने, cost plus markup, target return. Market oriented में perceived value pricing, value pricing, going rate, auction type और डिफरेंशियल प्राइसिंग। कॉस्ट में कॉस्ट के ऊपर हम प्रॉफिट ऐड करके कि कॉस्ट है 10 या 20%, मार्कअप में सेलिंग प्राइस पे हम 10-20%, टारगेट रिटर्न प्राइसिंग में हम टारगेट डिसाइड करते हैं कि हमने जितना इन्वेस्टमेंट किया है वो हमको मिल सके। नेक्स्ट आता है मार्केट ओरिएंटेड में परसीव्ड वैल्यू प्राइसिंग, कि कस्टमर कैसे परसीव करता है आपके ब्रांड को, आपकी क्वालिटी या आपके प्रोडक्ट को, उस अकॉर्डिंग उस प्रोडक्ट को लेगा। नेक्स्ट है वैल्यू प्राइसिंग, कि जहां आपको लगे कि उस प्रोडक्ट की वैल्यू के अकॉर्डिंग आपको फीचर्स क्वालिटी हम प्रोवाइड करें। गोइंग रेट जो कि सेम तरीके से सभी लोग ऑफर करते हैं स्टील पेपर फर्टिलाइज़र में। फिर आता है डिफरेंशियल, जो कि डिफरेंट होती है एरिया के अकॉर्डिंग, जैसे मिनरल वाटर का एग्जांपल हमने लिया था। फिर ऑक्शन टाइप, तो ऑक्शन टाइप में तीन पड़ी थी। ऑक्शंस में बिडिंग होती है और उसके हिसाब से किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you.